नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने कल बताया था कि जैसे ही चौदह पाँच सौ तीस के ऊपर निकलेगी तो एक ब्रेकआउट आएगा, तो वो ब्रेकआउट भी आया और हर डिप पे बाय करने के लिए कहा, तो वैसे ही हुआ। हमने चौदह चार सौ पचास के आसपास बाय किया और ऊपर चौदह छः सौ सतासठ तक हमें सही टारगेट भी मिला। तो इस तरह से हमें लगभग सौ सवा सौ पॉइंट का प्रॉफिट बड़े आराम से हुआ। और इसी तरह bank NIFTY में भी मैंने जैसे कहा था कि बत्तीस पाँच सौ बारह या बत्तीस छः सौ पाँच के, के ऊपर आपने बाय करना है, तो वही हुआ। बत्तीस छः सौ पाँच के ऊपर एक अच्छा ब्रेकआउट आया और बत्तीस आठ सौ पचास का हमारा टारगेट था, फिर भी ये बत्तीस सात सौ साठ पर क्लोज हुई है bank NIFTY. तो इस तरह से सौ डेढ़ सौ पॉइंट का प्रॉफिट हमें इससे भी, तो इस तरह से निफ्टी और bank NIFTY से फिर से हमें तीन सौ पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। और अगर हम स्टॉक्स देखें तो स्टॉक्स मैंने तीन दिए थे। एक तो था टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा मैंने कहा था कि 942 पर बाय करना है, तो हम इसके रिजल्ट ने हमें बेनिफिट दिया क्योंकि रिजल्ट थोड़ा सा थोड़ा सा उसमें थोड़ी सी माइनस था, तो हमें इस चीज़ का फ़ायदा हुआ और गिरा स्टॉक और हमने 942 पे बाय भी की। तो उसके बाद इसने बहुत अच्छी रिकवरी दिखाई और ये दिन के हाई पर बंद हुआ, तो 980 हमें 968 का टारगेट भी मिला। तो इस तरह से हमें 26 पॉइंट का प्रॉफिट हमें इससे हुआ। दूसरा स्टॉक था एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक को मैंने कहा था 681 के आसपास बाय करना है, तो अगर किसी ने 688 पे किया है तो भी ठीक है, अगर यहाँ पे किया है 684 पे तब भी ठीक है। तो 684 से हमें लगभग 704 का टारगेट हासिल हुआ। तो इस तरह से हमें 24 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ से हुआ। तीसरा स्टॉक मैंने दिया था केनरा बैंक। केनरा बैंक भी दिन के हाई पर क्लोज हुआ, 134 से हमने इसे बाय किया ना, 132 से 34 से हमने इसे बाय किया और 140 का टारगेट भी मिला। तो इस तरह से आठ, तो इस तरह से हमें तीनों स्टॉक से 60 पॉइंट का, और अगर निफ्टी bank NIFTY देखें 300 पॉइंट का। इस तरह से डेली जो भी निफ-, हमारे NIFTY BABA चैनल के दर्शक हैं डेली इस तरह से प्रॉफिट कमाते हैं। और सिर्फ आप ही नहीं, ये बड़े-बड़े बॉलीवुड स्टार भी हमारे प्रॉफिट, अ, हमारे व्यूअर्स हैं। तो आ, हमने एक उसमें NIFTY BABA चैनल जो फ्री टेलीग्राम चैनल है उसमें डाला भी है कि हमारे जो एक बहुत अच्छे व्यूअर हैं, मैं यहाँ नाम नहीं लेना चाहता, तो उन्होंने भी काफ़ी तारीफ़ की है हमारे चैनल। तो इस तरह से अगर आप नए दर्शक हैं तो हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाइए। टेलीग्राम चैनल जो फ्री टेलीग्राम चैनल है उसको ज़रूर क्लिक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और उसके साथ साथ नीचे डीमैट अकाउंट दिए हैं, एंजल ब्रोकिंग या आस्था ट्रेड और इंडिया इन्फोलाइन। तो तीनों ही टॉप की कंपनीज हैं, जहां पर भी आप डीमैट अकाउंट खोलेंगे तो अच्छा सर्वर है, अच्छी ट्रेड करने को आपको मिलेगी। तो अब जो कल के लिए तीन स्टॉक्स हम लेकर आए हैं वो सबसे पहले है एसबीआई। तो एसबीआई को हमने बाय करना है, इसका 348, 351 तक का कोई भी डिप हो तो हमने बाय करना है। मैं डेली चार्ट पर लेकर आता हूं ताकि आपको समझा सकूं कि क्यों। ये देख दिख गया होगा क्यों, क्योंकि 20 डेमा 348 पर है, 348 तो हमारा इसलिए सपोर्ट रहेगी और 340, 340 का आपने स्टॉप लॉस लगाना है। 348, 351 तक के किसी भी डिप पे बाय करना है। और अगर यहाँ कहीं भी मिले थ्री, वैसे गैप अप ओपनिंग की उम्मीद है इसमें भी 356, 357 तक भी मिला तब भी आप बाय कर लेना। और एक और लेवल मैं जो देख रहा हूँ वो आप ये तो 357 के ऊपर भी खुले तब भी आपने बाय करना है। तो टारगेट आपका 372 रहेगा। तो 372 क्या है? 372 है 50 डैम, 373 पर है तो मैंने फिर भी 372 लगाया कि एक रुपया पहले ही आप निकल जाओ तो ज़्यादा बढ़िया रहे। उसके पहले उसके अगला जो स्टॉक है वो है आईआरसीटीसी। आईआरसीटीसी ने बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया। इसका मैं वैसे कल देना चाहता था पर मैंने नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? देखिए 50 डैम है इसका 1762 पर, पर इसने 1762 से भी 30 पॉइंट ऊपर निकल गया। तो कोई बात नहीं, हम हमने 1702 तक के किसी भी डिप पे बाय करना है, 1763 पे मिले तब भी बाय करना है और थोड़ा डिप पे बाय करना है, ये ध्यान रखना। और उसके बाद जो टारगेट रहेंगे वो हमारे रहेंगे 1827 और 1844 और स्टॉप लॉस आपने लगाना है 1690। तीसरा जो स्टॉक है वो है दीपक नाइट्रेट। दीपक नाइट्रेट ने आज बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया है। ये देखिए कैसे ये फ्लैग बना रहा है और उस फ्लैग को इसने ब्रेकआउट दिया है। तो इस तरह से ये ऊपर की ओर जा रहा है और 1767 तक के किसी भी डिप को आपने बाय करना है। 1750, 1750, 1750 का स्टॉप लॉस लगाना है और टारगेट रहेगा 1886, 1886 का स्टॉप लॉस रहे, टारगेट रहेगा आपका दीपक नाइट। तो अब हम आते हैं bank nifty पर। तो फ्रेंड्स जैसे मैंने कल समझाया था कि बत्तीस पाँच सौ बारह एक इम्पोर्टेंट लेवल और बत्तीस चार सौ चालीस भी एक इम्पोर्टेंट लेवल था, वो था ट्वेंटी डेमा जो कल 440 पर था, आज है 412। तो इस तरह से बत्तीस चार सौ बारह तक के किसी भी डिप पे आपने bank nifty को बाय ही करना है और जो टार जो ऊपर के टारगेट रहेंगे वो रहेंगे बत्तीस आठ सौ पचास। ये ध्यान से देख लीजिए, three two nine seven five double three zero eight three. ये double three zero eight three क्या है? यहाँ पर 50 एम है, तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। तो इन लेवल्स पे आकर पहले एक बार प्रॉफिट बुक करना है और उसके बाद दोबारा एंटर करना है तैतीस एक सौ पचास की, ये ध्यान रखना है क्योंकि तैतीस हजार पे फिर से कॉल राइटर है। तो इस बात का ध्यान रखना है कि एक बार आपने तैतीस जीरो अस्सी तैतीस हजार के आसपास निकलना है और फिर तैतीस एक सौ पचास पर फिर बाय करना है।
और ऊपर की ओर हर डिप पे बाय करना है नीचे की ओर, अगर बत्तीस चार सौ बारह तक के किसी भी डिप को मतलब बत्तीस पाँच सौ बारह पे मिल जाए, बत्तीस छः सौ पाँच पे मिल जाए, तो हमने निफ्टी को bank nifty को बाई करना है। ऊपर के टारगेट, जो फाइनल टारगेट हमारा रहेगा, जो मैंने रेड सिग्नल दिया है यहाँ पे, वो है थ्री फोर जीरो सेवन। तो three four zero seven zero एक फाइनल टारगेट रहेगा। क्यों? क्योंकि देखिए जो चौंतीस दो सौ छत्तीस है इसका फिफ्टी डेमा, तो चौंतीस दो सौ छत्तीस से पहले चौंतीस हज़ार पे फिर से कॉल राइटर काफ़ी ज़्यादा होगा तब, और चौंतीस हज़ार का कॉल राइटर इसे रोकने की कोशिश करेगा। तो three four zero seven zero पर आपने एक बार अपने प्रॉफिट बुक निकल, निकाल के अपना पैसा अपने बैंक में वापस डाल लें। तो उसके बाद अब हम आते हैं निफ्टी पर। इंडिया विक्स 23.08, ये देखिए बाद में ये लास्ट में बढ़ जाता है, इसलिए कोशिश किया जाइए। ये देखिए एक बजे के बाद ये फिर से बढ़ना शुरू हो गया, ये हो गया साढ़े तीन बजे तक टू थ्री पॉइंट जीरो एट। यही कारण है कि कोशिश किया जी कीजिए कि ये डेढ़ बजे तक की ट्रेड कीजिए, डेढ़ पौने दो बजे तक। दो बजे के बाद तो इसमें वोलेटिलिटी डेली बढ़ जाती है। तो ये एक वैसे एक ट्रिक है जो मैंने आपको टिप दी है वैसे ही कि डेढ़ बजे तक ट्रेड करो। ट्रेड डेढ़ से जो तीन तीस होते हैं उसमें वोलेटिलिटी काफ़ी हाई हो जाती है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। तो जो सिंपल ट्रेडर है, बिगनर होते हैं, वो फंस जाते। तो फंसने से बचने के लिए मैंने ये राय दी है। और अगला है पुट कॉल रेशियो। देखिए पुट कॉल रेशियो निफ्टी का 1.52 पे है। अब, अब जाकर काफ़ी एक डेढ़ महीने बाद इसकी पीसीआर बढ़ी है, तो 1.52 फिर भी ठीक है। मैंने कितनी बार समझाया हुआ है इस चीज़ के बारे में कि 1.65, 1.67 एक रेजिस्टेंस जोन होता है इसका, तो यह अभी तक तो ठीक है, बुल्स के फेवर में है। ऑप्शन चेन पे अगर आए तो चौदह पाँच सौ और चौदह छः सौ देखिए, चौदह पाँच सौ पर सत्तावन लाख बावन हज़ार और चौदह छः सौ पर है सत्ताईस लाख पैंतालीस हज़ार, मतलब चौदह पाँच सौ से चौदह छः सौ एक अच्छी सपोर्ट बनी हुई और चौदह छः सौ पर पुट राइटर कॉल राइटर से कहीं ज़्यादा है, ऐड भी ज़्यादा हुआ है, टोटल में भी ज़्यादा है। और ऊपर की ओर अगर रेजिस्टेंस है कहीं तो चौदह सात सौ पर तो कहीं नज़र नहीं आ रहा कि चौदह सात सौ इसे रोक देगा। चौदह सात सौ पर उल्टा कॉल राइटर भागा है और चौदह सात सौ पचास पर जहां कल काफ़ी खड़ा था आकड़ के कि मैं, अ, मैं यहाँ खड़ा हूँ, मैं रोकूंगा, पर वो भी भाग गया और चौदह सात सौ पचास वाला भी कॉल राइटर भाग गया। अब खड़ा है चौदह आठ सौ पर, चौदह आठ सौ पर कॉल राइटर थर्टी एट लाख और जो पुट राइटर है काफ़ी कम है, सात लाख नब्बे। इसका कारण क्या है ये मैंने कल भी बताया था चार्ट पे। देखिए चार्ट पे मैं आपको ये कल भी चीज़ समझाई थी, जो नए दर्शक हैं उनको भी बता देता हूँ क्या कारण है। एक तो सबसे बड़ा कारण है चौदह आठ सौ पे फिफ्टी डैमा है, तो फिफ्टी डैमा अब इसे रोकेगा क्योंकि इसने बाकी सारे डैमा एमा तो क्रॉस कर दिए, अब फिफ्टी डैमा अकेला रह गया जो ऊपर चौदह आठ सौ पाँच पर खड़ा है, तो चौदह आठ सौ पाँच इसे रोकेगा, तो इसलिए चौदह आठ सौ पर काफ़ी ज़्यादा कॉल राइटिंग हो रही है। पहले कॉल राइटर को लग रहा था कि चौदह सात सौ पचास पर, अब चौदह सात सौ पचास भी क्रॉस होता दिखाई दे रहा है। क्यों दिखाई दे रहा है कि क्योंकि जो आज मार्केट ने स्ट्रेंथ दिखाई है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो और मैंने आपको पहले भी एक बार बताया था कि आपका दिमाग में वो डाटा होना चाहिए कोरोना वायरस का जो डाटा, कोरोना वायरस का डाटा आज मतलब कल जो रात का आया था ग्यारह साढ़े ग्यारह का, वो कम आया था परसों से। तो जैसे ही कम आया तो देखिए कैसे इसने ब्रेकआउट। और वैसे भी मैंने कल बता दिया था ऑप्शन चेन के अकॉर्डिंग भी, और टेक्निकल जो चार्ट की कैंडल्स दिखा रही थी वो क्लियर दिखा रही थी मार्केट ने ऊपर ही जाना है, तो मार्केट ऊपर ही। तो अब मार्केट और ऊपर जाएगी, क्यों? क्योंकि जो इसका ट्वेंटी डेमा था चौदह पाँच सौ पचहत्तर के आसपास, चौदह पाँच सौ अठहत्तर, चौदह पाँच सौ अस्सी पे जो ट्वेंटी डेमा घूम रहा है, तो वो अब इसको सपोर्ट का काम करेगा। और अब भी जो मैं आपको ट्रेड दे रहा हूँ वो भी किस हिसाब से दे रहा हूँ कि वन फोर फाइव सेवन फाइव तक के किसी भी डिप पे आपने निफ्टी की कॉल ही बाय करनी है, चौदह छः सौ की कॉल बाय कीजिए। और अगर चौदह छः सौ सतासठ के ऊपर खुलती है कल मार्केट तो चौदह सात सौ की कॉल बाय कीजिए और ऊपर का टारगेट जो आपका रहेगा वो रहेगा चौदह सात सौ तिरसठ और चौदह आठ सौ तीन। चौदह आठ सौ ही मानिए, वैसे चौदह सात सौ सतानवे पर ही निकल जाएगी मेरी जो राय है। तो ये हमारा कल का टारगेट रहेगा। चौदह आठ सौ के टारगेट के लिए हमने इसके बाय करना है निफ्टी के किसी भी डिप को one four five seven five तक। और अगर मान लीजिए one four five seven five, वैसे तो चांस बहुत कम है, फिर भी जो मेरी आदत है बताने की वो मैं फिर भी बता देता हूँ कि पुट के जो लवर्स हैं, पुट लवर्स भी होते हैं कि उन्हें वो सिर्फ पुट में ट्रेड करना जानते। तो one four five seven five के नीचे अगर निफ्टी जाए तो फिर आप पुट बाय कर सकते हैं और स्टॉप लॉस आपको बड़ा ही स्ट्रिक्ट लगाना पड़ेगा, वो लगाना पड़ेगा चौदह छः सौ का, सिर्फ पच्चीस पॉइंट का स्टॉप लॉस। और नीचे जो टारगेट रहेगा चौदह पाँच सौ तीस और उसके बाद चौदह चार सौ अट्ठावन अगर मिल जाए तो बहुत बड़ी गनीमत। पर कोशिश कीजिए कि चौदह पाँच सौ तीस पर ही निकल जाइए, क्योंकि ये भी एरिया जो जितना भी है यहाँ से चौदह चार सौ से लेकर, देखिए चौदह चार सौ से लेकर ऊपर तक का सारा एरिया एक बुलिश जोन है, फुल फुल बुलिश जोन। तो पुट राइटर्स अगर पुट, पुट बायर्स चौदह पाँच सौ पचहत्तर के नीचे पुट खरीदें भी मेरी राय पे, मेरी एडवाइस पे, तो चौदह छः सौ का स्टॉप लॉस जरूर लगाना, क्योंकि किसी भी डिप पर इसने अब ऊपर ही जाना है मार्केट ने। और ज़्यादा अच्छी पुट तब होगी अगर चौदह तीन सौ तिरपन तोड़ दे। अगर चौदह तीन सौ तिरपन तोड़ दिया, एक तूफानी गिरावट ही है, पर वो अब चांस बहुत कम है, वो तो अब पीछे की बातें रहेगी। अब तो मार्केट ऊपर की ओर कंसोलिडेट हो सकता है कल ना भागे, नहीं भी भागी तब भी वो कंसोलिडेट होगी चौदह सात सौ पचास और चौदह सात सौ तिरसठ। और इसीलिए मैंने पहले टारगेट चौदह सात सौ तिरसठ दिया है। क्यों दिया कि इसके आसपास कंसोलिडेट, तो आपने पहले जैसे ही one four seven six three आए तो अपना प्रॉफिट बुक करना है। वैसे तो मैं कहूँगा कि चौदह सात सौ पचास ही है तो प्रॉफिट बुक करके निकल जाइए। क्यों? क्योंकि उसके आगे सारा ही रेजिस्टेंस जोन आ जाएगा, क्योंकि जैसे ही फिफ्टी डैम आने वाला होगा चौदह आठ सौ पे, तो पहले ही मार्केट में एक टेंशन सी क्रिएट हो जाती है कि हाँ अब वहाँ से निकलना शुरू हो जाता है। और अब उसके बाद ब्रेकआउट कहाँ आएगा, जैसे आज मैंने बताया था आज के लिए ब्रेकआउट, तो अब मैं फिर से बता देता हूँ। देखिए ब्रेकआउट आएगा चौदह आठ सौ चालीस के ऊपर। जैसे ही चौदह आठ सौ चालीस अगर कल निकाल दिया तो कल की डेट में ही इतना बड़ा ब्रेकआउट आएगा कि वो देखने वाला होगा और वो मार्केट को सीधा ही पंद्रह दो सौ तक ले। जी हाँ, अगर चौदह आठ सौ चालीस कल, कल की डेट में ही क्रॉस कर दिया तो तीन सौ चार सौ पॉइंट की तेज़ी, दो सौ तीन सौ पॉइंट की तेज़ी बड़े आराम से आ जाएगी। पर ये तो बहुत एक अजूबा ही होगा, पर अभी फ़िलहाल हवा में नहीं उड़ना, ज़मीन पर ही रहिए। तो one four seven six seven five zero, one four seven six three के आसपास निकलिए और उसके बाद चुपचाप देखिए, अगर चौदह आठ सौ चालीस क्रॉस होता है तो फिर बाय कीजिए, जैसे हमने आज के लिए। तो इस तरह से आप अपना पैसा भी बचाएंगे बिना मतलब के ट्रैप। तो जो NIFTY BABA चैनल के साथ जुड़े रहते हैं कभी भी ट्रैप नहीं होते, उन्हें पता होता है कि कौन सा जाल बिछ रहा है, कहाँ से निकल, कहाँ पे बाय। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।